नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल STuddy One में। तो Haryana Purani Pension Bahali कर्मचारियों के लिए आई बड़ी खबर, देखें पूरी जानकारी। अगर आप इसके बारे में पूरी जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक पूरा देखें। तो देखते हैं इसके बारे में पूरी जानकारी। जैसा कि आप देख सकते हैं, खबर आई है, बजट में पुरानी पेंशन बहाल नहीं होने से कर्मचारियों में रोष, आंदोलन की चेतावनी। राजधानी हरियाणा पेंशन बहाली संघर्ष समिति हरियाणा के प्रदेश अध्यक्ष विजेंद्र धारीवाल ने प्रदेश की गठबंधन सरकार द्वारा बजट में पुरानी पेंशन बहाली न करने पर नाराजगी जाहिर की है। उन्होंने पेंशन बहाल न होने पर प्रदेश के कर्मचारियों अधिकारियों को निराशा हाथ लगी है। प्रदेश के कर्मचारी अधिकारी राजस्थान की तर्ज पर हरियाणा सरकार से भी बजट में पुरानी पेंशन व्यवस्था की बहाली की उम्मीद किए हुए था। यदि सरकार पुरानी पेंशन नीति को बहाल करती है तो 2035 तक सरकार के खजाने पर कोई भार नहीं आएगा। इसके विपरीत हर महीने 125 करोड़ के लगभग सरकार को बचेगा और अब तक एनएसडीएल में जमा 12,000 करोड़ से अधिक की रकम सरकार वापस सरकारी खजाने में मिलेगी। इसी रकम से सेवानिवृत्त होने पर कर्मचारियों को पुरानी पेंशन का लाभ दिया जा सकेगा। तो आप देख सकते हैं कि बड़ी अपडेट है जो बजट में पुरानी पेंशन बहाल नहीं होने से कर्मचारियों में रोष है और आंदोलन की चेतावनी दी गई है। तो ये अपडेट थी Haryana Purani Pension बहाल के बारे में जो आपके सामने शेयर करनी थी। नेक्स्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।